हाँ जी, नमस्कार सभी दोस्तों, Pathshala Classes के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक स्वागत है। अपने <clears throat> राजस्थान की कला संस्कृति का टॉपिक चल रहा था, rajasthani sahitya। Rajasthani sahitya में कुछ साहित्यकारों के बारे में हमने अध्ययन किया था। आज rajasthani sahitya का लास्ट जो लेक्चर है ये रहेगा। जो जो मुख्य साहित्यकार अपने rajasthan gk में पूछे जाते हैं उन सब पे हमने चर्चा की है। कुछ साहित्यकार आज हम पढ़ेंगे। आज <clears throat> सबसे पहले जिस साहित्यकार के बारे में हम पढ़ेंगे, आप लोग तस्वीर देख रहे हो, एक ऐसा साहित्यकार है जो हिंदी भाषा के कवि के रूप में भी, रीतिकाल के एक प्रसिद्ध कवि के रूप में भी लोकप्रिय हुए और अपने rajasthani sahitya से जुड़ी हुई इनकी घटनाएं हैं। ये जो तस्वीर आप लोग देख रहे हो, ये तस्वीर है हिंदी के प्रसिद्ध कवि कवि बिहारी की। ये प्रसिद्ध साहित्यकार है कवि बिहारी। कवि बिहारी <clears throat> जो रीतिकाल के प्रसिद्ध साहित्यकार और कवि के रूप में लोकप्रिय हुए अपने हिंदी भाषा में। राजस्थान से जुड़ा हुआ इनका जो महत्वपूर्ण प्रसंग है वो ये है, आमेर के शासक थे मिर्जा राजा जयसिंह। मिर्जा राजा जयसिंह, ये मिर्जा राजा जयसिंह के आश्रित विद्वान थे, दरबारी साहित्यकार थे, हिंदी के रीतिकाल के साहित्यकार के रूप में ये लोकप्रिय हैं। कवि बिहारी की जो प्रमुख रचना है, आप लोगों ने <clears throat> बचपन हिंदी में पढ़ा होगा इनके बारे में। इनकी जो सबसे प्रसिद्ध रचना है उस पर हम चर्चा करेंगे। इनकी प्रसिद्ध रचना है बिहारी सतसई। बिहारी सतसई, सतसई का मतलब 700, इन्हें सप्तशती भी कहते हैं। सप्तशती।
इससे पहले हमने वीर सतसई के बारे में पढ़ा था। जब साहित्य की शुरुआत की थी तो शुरुआत में पहला जो साहित्यकार हमने पढ़ा वो राजस्थान के राज्य कवि सूर्यमल मीसण जो थे, बूंदी के कवि, जिनको राजस्थान के राज्य कवि का दर्जा दिया गया है। तो सूर्यमल मीसण ने जो वीर सतसई लिखी थी, जिसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का पूरा वर्णन है, जिसमें राजस्थान की संस्कृति के बारे में पूरा विवरण मिलता है, साथ ही साथ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के <clears throat> इस ऐतिहासिक संग्राम का वर्णन मिलता है। तो वो वीर सतसई अलग है। इसके अलावा बिहारी की जो सबसे प्रसिद्ध सतसई है वो आपको ध्यान रखनी है, ये बिहारी के द्वारा लिखी गई थी, ये ब्रज भाषा में लिखी गई। इसमें टोटल दोहों की संख्या है सात सौ तेरह। बिहारी सतसई में कुल दोहों की संख्या है सात सौ तेरह। ऐसे कई बार प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि सतसई में कुल कितने दोहे हैं, और इसमें जितने भी दोहे हैं वो बड़े काम के दोहे हैं, उनसे बहुत सारी जानकारियां मिलती है, उससे सामाजिक और रीति रिवाज और नीतियों के बारे में जानकारी मिलती है। कहा जाता है कि जो मिर्जा राजा जयसिंह थे, जिनके आश्रित विद्वान थे बिहारी सतसई, तो मिर्जा राजा जयसिंह जो है ये अपनी नई पत्नी के प्रेम प्रेम और मोह में अपनी प्रजा पर ध्यान नहीं देते हैं, और ये अपनी पत्नी के मोह पास में बंधे हुए रहते हैं। किसी की हिम्मत नहीं हुई कि भाई मिर्जा राजा जयसिंह को कौन समझाए कि वो जनता पर भी ध्यान दे, अपने पत्नी के मोह बंधन से अलग होकर के राजकाज में थोड़ा सा ध्यान दे। तो मिर्जा राजा जयसिंह को किसी की ये बात कहने की हिम्मत नहीं हुई। तो बिहारी जो थे, जो उनके दरबारी कवि थे, उन्होंने एक दोहा लिख करके भेजा जो मिर्जा राजा जयसिंह को अपनी पत्नी के मोह बंधन से मुक्त करते और वो फिर राजकाज में ध्यान देते, प्रजा पर ध्यान देते। आप लोगों ने हिंदी में पढ़ा होगा, इन्होंने ही वो दोहा लिख करके भेजा था, नहीं पराग नहीं मधुर मधुप, नहीं पराग नहीं मधुर मधुप, नहीं विकास इही काल, अली कली ही सो विंध्योर आगे कौन हवाल। ये अपने राजा को लिख करके भेजते हैं कि हे राजन, जिन विलासिता में आप डूबे हुए हैं उन विलासिता को त्याग करके, उस विलासिता को त्याग करके आप अपनी प्रजा पर ध्यान दें, आप अपने शासन पर ध्यान दें। और उस दोहे को पढ़ने के बाद में ये कहा जाता है कि मिर्जा राजा जयसिंह जो है वो अपने राजकाज में पहले की भांति ध्यान देते हैं और एक अच्छी तरह से शासन करने का कार्य शुरू करते हैं। तो ये इतने महान साहित्यकार हुए। ये भी कहा जाता है कि मिर्जा राजा जयसिंह की जो ये सतसई है जिसमें सात सौ तेरह दोहे हैं, इस सतसई के एक एक दोहे की कीमत मिर्जा राजा जयसिंह जो है वो बिहारी को एक सोने की मोहर के रूप में देते थे। इतने दोहों की गूढ़ता है, इन दोहों की विशेषता है। एक दोहे के बदले मिर्जा राजा जयसिंह अपने कवि को एक सोने की मोहर देता था। ये इतनी महान पुस्तक है, इसीलिए कहा जाता है कि सत सैया के दो हरे जो नाविक के तीर, सत सैया के दो हरे जो नाविक के तीर, देखन में छोटे लगे घाव करे गंभीर। तो ये <clears throat> सत सही है, आप लोगों को ध्यान रखने। बिहारी के द्वारा लिखी गई। बिहारी किनके दरबारी कवि थे, तो आप लोगों को ध्यान रखना है मिर्जा राजा जयसिंह, जो आमेर के शासक थे। मिर्जा राजा जयसिंह के आश्रित विद्वान थे बिहारी। और इस सतसई में कुल दोहों की संख्या है 713। ठीक है, इसके बाद में बिहारी के बाद में अगले जो महत्वपूर्ण साहित्यकार <clears throat> जो विद्वान कवयित्री जो है, ये राजस्थानी भाषा की आधुनिक कवयित्री के रूप में लोकप्रिय है। जो आप लोग तस्वीर देख रहे हो, मेवाड़ राजघराने में एक ठिकाना है देवगढ़। इस देवगढ़ में इस कवयित्री का जन्म हुआ था। और राजस्थानी भाषा को, जैसा कल हमने कन्हैयालाल सेठिया के बारे में पढ़ा था और विजयदान देथा के बारे में हमने पढ़ा, ये आधुनिक साहित्यकार हुए राजस्थानी भाषा के। और ये ऐसे साहित्यकार हुए जिन्होंने राजस्थानी, जिसको हम मायड़ भाषा कहते हैं, इस मायड़ भाषा को संवैधानिक मान्यता दिलाने के लिए संघर्ष किया था। इन्हीं नामों में इस कवयित्री को भी अग्रणी पंक्ति में सम्मिलित किया जा सकता है। इनका नाम है लक्ष्मी कुमारी चुंडावत। लक्ष्मी कुमारी चुंडावत मेवाड़ राजघराने की राजकुमारी थी, इसलिए इनको साहित्य में रानी जी के नाम से जाना जाता है, इन्हें रानी जी कहा जाता है। यह प्रश्न कई बार पूछा हुआ है, किस साहित्यकार को, किस कवयित्री को रानी जी के उपनाम से जाना जाता है, तो इन्हें साहित्य में रानी जी के नाम से जाना जाता है, है ना। बहुत सारे विद्वानों के उपनाम आपको ध्यान रखने, जैसे विजयदान देता है तो उनको बिज्जी कहा जाता है, आप लोगों को ध्यान रखना, पूछा जाता है ऐसा, है ना। कुछ उपनाम और ध्यान रखने, जैसे राजस्थान का शेक्सपियर किसको कहते हैं, राजस्थान का कालिदास किनको कहा जाता है, तो वैसे ही आप लोगों को ध्यान रखना है रानी जी के नाम से जो कवयित्री लोकप्रिय हुई थी वो है लक्ष्मी कुमारी चुंडावत। इनकी <clears throat> रचनाओं की अगर हम बात करें, ये जो रानी जी है या लक्ष्मी कुमारी चुंडावत है, ये राजस्थानी भाषा की आधुनिक कवयित्री हुई थी, आधुनिक साहित्यकार हुई थी, आधुनिक साहित्यकार। rajasthani sahitya के साथ साथ राजनीति से भी ये जुड़ी हुई थी। राजस्थान से राज्यसभा के सदस्य कांग्रेस से चुनी गई थी, देवगढ़ से विधानसभा सदस्य भी ये चुनी गई थी मेवाड़ से। तो <clears throat> लक्ष्मी कुमारी चुंडावत जो है रानी जी, इनकी प्रमुख रचनाओं पे हम चर्चा करते हैं, इनका साहित्यिक योगदान जो है वो क्या क्या रहा था। तो इन्होंने अपने राजस्थान में जितनी भी कहानियां प्रचलित है, जो प्राचीन कथाएं प्रचलित है, जो हम लोग पढ़ते हैं राजस्थानी संस्कृति से जुड़ी हुई, उन कहानियों का बड़ा शानदार इन्होंने एक प्रसंग तैयार किया है, उन कहानियों का एक संग्रह तैयार किया है। उनमें जो सबसे प्रसिद्ध रचना है ये है इनकी हुंकारो द्योसा। हुंकारो द्योसा प्रसिद्ध राजस्थानी पुस्तक हुंकारो द्योसा किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लक्ष्मी कुमारी चुंडावत की प्रसिद्ध रचना है हुंकारो द्योसा। हुंकारो अपने राजस्थानी शब्द है एक, हुंकारो का तात्पर्य होता है हाँ भरना। और अपने जो राजस्थानी कहानियां होती है जिनको वात या बात कहते हैं हम लोग, आप लोगों ने बचपन में <clears throat> जो परिवार के बुजुर्ग होते हैं, दादा दादी या नाना नानी जी, उनके पास में बैठ करके इन बातों को सुना होगा, जिसमें राजस्थानी इतिहास, राजस्थानी प्रेम प्रसंग की कहानियां आप लोगों ने पढ़ी होगी। तो उन कहानियों को अपने राजस्थानी भाषा में बात या वात कहते हैं। और ये एक परंपरा होती है कि जब ये बात कही जाती है तो बात कहने वाले के साथ में एक व्यक्ति जो होता है वो हुंकारो देता है। हुंकारा का मतलब हाँ भरता है कि हम इस बात को सुन रहे हैं, ठीक है। तो ये हुंकारो द्योसा उन्हीं कहानियों का ऊपर एक लिखा गया है। इनकी दूसरी जो रचना है वो है बाघो भारमली। बाघो भारमली इनकी एक रचना है मूमल। राजस्थान में <clears throat> इतिहास में और संस्कृति में ये नाम आप कई जगह पर देखोगे, मूमल। ये अपने राजस्थान में एक प्रेम प्रसंग हुआ था, मूमल और महेंद्र, जिस भांति लैला और मजनू को प्रेमी पात्र के रूप में पूरे विश्व में माना जाता है, उनका प्रेम प्रसंग लोकप्रिय है, वैसे अपने राजस्थान में मूमल और महेंद्र की प्रेम कथा बहुत लोकप्रिय है। जैसलमेर <clears throat> जो रियासत थी, इस जैसलमेर रियासत का एक गांव है लोद्रवा, जो कभी भाटी शासकों की राजधानी भी हुआ करता था। यहां एक नदी है काक नदी, इस काक नदी के किनारे है ये लोद्रवा, और इसी लोद्रवा की राजकुमारी थी मूमल। यहां की राजकुमारी थी मूमल, जिनकी प्रेम का अमरकोट के राजकुमार, अमरकोट जो वर्तमान में पाकिस्तान में है, ये वही अमरकोट है जहां अकबर का जन्म हुआ, ये वही अमरकोट है जहां अपने लोक देवता रामदेव जी का ससुराल है, ठीक है, जहां लोक देवता पाबू जी का ससुराल है। तो अमरकोट जो है, अमरकोट के राजकुमार थे महेंद्र। बड़ी लोकप्रिय कथा है ये मूमल और महेंद्र की, आप लोगों ने पढ़ा होगा। महेंद्र जो है ये अपने मित्र, इसका मित्र था हमीर जडेजा, हमीर जडेजा, ये हमीर जडेजा महेंद्र का मित्र भी था और इसका बहनोई भी था। तो ये हमीर और महेंद्र एक बार अमरकोट से शिकार खेलते खेलते अपने मरुस्थल की तरफ आते हैं, राजस्थान की तरफ आते हैं और ये शिकार खेलते खेलते इस प्रकार दो तीन तक शिकार के पीछे भागते रहते हैं, उनको शिकार नहीं मिलता है और भागते भागते इस प्रकार वो शिकार के खेलते खेलते वो रास्ता जो है वो भूल जाते हैं और रास्ता भूलने के बाद में दो तीन दिन तक वो ऐसे ही फिरते रहते हैं मरुस्थल में, <clears throat> रेतीले टीलों में, और उनकी इस हालत जो है वो बहुत बेकार हो जाती है। दो तीन दिन भटकने के बाद मूमल ये आपके महेंद्र और हमीर जडेजा जो है वो एक स्थान पर रुकते हैं और उनको प्यास लगती है बहुत ज़्यादा। तो आसपास देखते कि मरुस्थल में, कि अपने राजस्थान में तो पानी की बहुत बड़ी समस्या थी, पश्चिमी राजस्थान जो है वहाँ तो आज भी एक कहावत प्रचलित है राजस्थानी भाषा में, मारवाड़ी भाषा में कि घी मांगेड़ो गाल दे पर पानी कौन घालता, यानी घी से भी पानी की ज़्यादा कीमत जो है वो अपने मरुस्थल में हुआ करती थी। ऐसी विकट परिस्थितियां हुआ करती थी। तो जब ये रुकते हैं तो इनको प्यास लगती है, तो ये आसपास देखते हैं कि यार कोई जल का स्रोत है क्या, तो ये आसपास देखते तो उनको एक नदी की आवाज़ सुनाई देती है और ये नदी थी काक नदी। जैसे ही काक नदी के पास में आते हैं तो उनको बहुत आलीशान एक बगीचा नजर आता है और उस बगीचे के बीच में एक महल, सुंदरतम महल जो मरुस्थल के बीचों बीच बना हुआ था, जो एक अलौकिक महल था, वो महल इनको दिखाई देता है। और ये जो महल था ये मूमल का महल था, जिसको आजकल मूमल की मेड़ी कहते हैं, जो वर्तमान में लोद्रवा में है। इस महल को मूमल की मेड़ी कहते हैं। महेंद्र और हमीर इस महल के पास में आते हैं और वो प्रसन्न होते हैं कि हमें कम से कम पेयजल और खाने की सुविधा तो यहाँ पर मिलेगी। तो ये पहले काक नदी में पानी पीते हैं, स्नान वगैरह करते हैं। और ये दोनों क्योंकि राजकुमार थे दोनों ही, और दोनों ही वहाँ जैसे इस महल में जाते हैं, मूमल के महल में जाते हैं, तो दासियां पूछती है कि भाई आप कौन हो, तो ये अपना परिचय देते हैं कि हम अमरकोट के राजकुमार हैं, ये गुजरात के हैं हमीर जडेजा, और हम शिकार खेलते खेलते रास्ता भटक गए थे और यहाँ पहुंचे, आप लोग हमें खाना दे करके हमें रास्ता बताओ कि हम किस प्रकार अमरकोट आगे पहुंच सकते हैं। तो दासियां इन दोनों को देख करके, क्योंकि ये रंग ढंग से हाव भाव से बिल्कुल राजकुमार शाही लग रहे थे, तो दासियां अपनी राजकुमारी मूमल को कहती है कि दो शाही राजकुमार आए हैं वो रास्ता भटक गए हैं। तो मूमल उनको कहती है कि भाई इन दोनों की सेवा करो आप लोग और इनको खाना खिलाओ, इनकी पूरा आदर जो है वो मेहमानबाजी, जो राजस्थानी संस्कृति है वो मेहमानबाजी करो। उन दोनों की मेहमानबाजी की जाती है। और फिर एक दासी आती है और इन दोनों के पास में आकर के कहती है कि आप में से किसी एक को पहले मूमल बुला रही है, हमारी राजकुमारी बुला रही है। तो ये दोनों चकित हो जाते कि मूमल कौन है।
तो दासियां हंसने लग जाती कि आपने मूमल का नाम नहीं सुना, जो इस मरुस्थल की अप्रतिम सुंदर सुंदरी है, जिसकी सुंदरता की गाथा ये काक नदी अपने शब्दों में करती है, उस सुंदरी के बारे में आपने नहीं सुना। तो वो हंसने लग जाती है, कटाक्ष करने लग जाती है। तो इन्हें बड़ी उत्सुकता हुई कि यार ये बहुत सुंदर राजकुमारी है, तो हमें भी इनको देखना चाहिए। तो इनमें सबसे पहले जो बड़े थे हमीर रेजम, ये जाते हैं। ये जैसे ही मूमल की मेड़ी में प्रवेश करते हैं तो मूमल बहुत चतुर थी और वो कहते हैं कि मूमल ने अपने महल में इस प्रकार के, जैसा आपने महाभारत में देखा होगा, जो <clears throat> पांडव थे उन्होंने जो ये आपके अपने साम्राज्य में एक महल बनाया था, शाही महल बनाया था, वैसा का वैसा मूमल का भी एक शाही महल था। उसमें इस प्रकार की भूल भुलैया जैसी स्थितियां थी। तो मूमल के महल में जैसे ये हमीर जाता है तो महल में प्रवेश करते ही उसको एक शेर दिखाई था, तो उसको देख करके वो डर जाता है कि ये कैसी राजकुमारी है, ये तो कोई डायन होगी जो यहाँ जो भी आता है उसको जंगली जानवरों के सामने डाल करके उनकी हत्या कर देती है। फिर उस शेर से जैसे उसकी नजर हटती है तो आगे देखता है तो एक तालाब में मगरमच्छ उसको दिखाई देता है, तो वो डर करके भाग जाता है हमीर। फिर दूसरी दासी आती है और हमीर जब भाग जाता है तो वो दूसरी दासी कहती है महेंद्र को कि अब आप जाओ, वो तो भाग गए डर के। तो महेंद्र जाता है, महेंद्र को लगा कि यार वो भाग गया, इस मतलब कोई ना कोई तो गड़बड़ है, है ना, ये राजकुमारी साधारण राजकुमारी नहीं है, हो सकता है कि ये परीक्षा ले रही हो। तो महेंद्र अपने शस्त्रों को लेकर के जाता है, वो अपने तलवार को, भाले को लेकर के एकदम तैयार होकर के जाता है। और जैसे ही वो महल में प्रवेश करता है तो उसकी भी नजर उस शेर पर पड़ती है और महेंद्र जैसे ही उस शेर को देखता है तो अपने भाले से प्रहार करता है और वो शेर जो है वो मोम का बना हुआ था, वो पिघल जाता है। तो महेंद्र को लगा कि वास्तव में ये हमारी जो बुद्धि है उसकी परीक्षा लेना चाहती हूँ। तो महेंद्र को लगा कि हाँ इसमें पास हो जाऊंगा। और वो शेर को मारने के बाद में आगे जाता है तो उसको मगरमच्छ दिखाई देता है तालाब में पड़ा हुआ, तो वो फिर अपनी तलवार चलाता है और उस मगरमच्छ को, वो जो लकड़ी का बना हुआ था या कोई रुई का बना हुआ था, तो उस मगरमच्छ को भी वो ढेर कर देता है और वो मूमल के महल में प्रवेश करता है। अब साहब जैसे ही वो मूमल के महल में पहुंचा तो मूमल की सुंदरता देख करके वो मोहित हो गया। ऐसी सुंदर राजकुमारी जो उसने जीवन में कभी, जीवन में क्या कभी सपने में भी नहीं देखी। अपने राजस्थान में पद्मिनी, मूमल ये सुंदरता के पर्याय माने जाते हैं। तो मूमल की सुंदरता को देख करके वो मोहित हो जाता है, चकित हो जाता है और उसने कहा कि यार मैंने ऐसी राजकुमारी तो अपने सपने में भी नहीं देखी, ये तो किसी देवलोक की, इंद्रलोक की परी के समान है, मेनका से भी सुंदर है ये तो, उर्वशी से भी सुंदर है ये तो।
मूमल भी महेंद्र की चतुरता से बड़ी प्रभावित हुई। महेंद्र के कद काठी को देख करके वो भी इससे आकर्षित हो जाती है और दोनों मन ही मन एक दूसरे से प्रेम करने लग जाते हैं। और एक दूसरे से प्रेम करने के बाद में कई दिनों तक महेंद्र वहां रुकता है मूमल की मेड़ी में और फिर विदा लेता है। लेकिन मूमल ये नहीं चाहती कि महेंद्र उसको छोड़ करके जाए, बहुत एक दूसरे से प्रेम करते हैं। तो महेंद्र उसको एक वचन देके जाता है कि मैं आपको वचन देता हूं, मैं रोज रात्रि को आपसे मिलने के लिए आऊंगा। मूमल ने कहा कि देखो रोज मिलने के लिए आना है, जिस दिन आप नहीं आए ना उस दिन आप मूमल को मरे हुए देखोगे। ये मूमल ने शर्त डाल दी। तो महेंद्र कहता है कि मैं रोज आऊंगा आपसे मिलने के लिए। और महेंद्र मूमल की सुंदरता को देख करके रास्ते में बड़ा <clears throat> जो है वो राजी होता है, अमरकोट पहुंचता है। अब ये महेंद्र जो था ये इससे पहले भी इसकी शादी हो चुकी थी, इसकी बहुत सारी रानियां थी। तो ये मूमल जाता है उसको, ये महेंद्र जाता है और अमरकोट में जाने के बाद में इसको मूमल के सिवा कुछ भी नहीं दिखाई देता। इतना ये इसके प्रेम में डूब जाता है, इसकी सुंदरता में डूब जाता है, इसके सुंदर चेहरे को वो याद करता है और उसके प्रेम को वो याद करता है। पूरे दिन में ये केवल और केवल मूमल के बारे में सोचता रहता है। शाम को उसको याद आई कि मुझे रात में मूमल से मिलने के लिए जाना है, मैंने उसको वचन दिया, अगर मैं नहीं गया तो वो मर जाएगी, प्राण त्याग देगी, उसने भी ये कहा है। तो ये महेंद्र सोचता है कि मैं जाऊं कैसे अमरकोट से सिंध, ये जो पाक, ये आपके राजस्थान है, मस्थल है, जैसलमेर है, ये बहुत दूर है, तो इतनी दूरी तय कैसे की जाए। तो वो अपने पास में एक रायका जो था, उनकी ऊँटों की फौज का प्रधान, उसको बुलाता है और उस रायके से पूछता है कि तेरे ऊँटों की फौज में कोई ऐसा ऊँट है क्या जो रातों रात मरुस्थल में जैसलमेर में लोद्रवा जो है वहां तक जाकर के आए और सुबह वापस अमरकोट पहुंच जाए। तो वो रायका कहता है कि साहब मेरे पास में एक बहुत शानदार ऊंट है, चतुर ऊंट है, और वो इतना तेज दौड़ता है कि वो रातों रात जो है वो अमरकोट से लोद्रवा जाकर के सुबह वापस आ जाएगा। तो महेंद्र बड़ा राजी होता है कि अब ठीक है, अब मैं इस ऊंट को लेकर के जाऊंगा रोज और मूमल से मिलकर के मैं वापस आ जाऊंगा। वो ऊंट को लेकर के जाता है और ऊंट पे जैसे ही वो सरपट लगाता है तो ऊंट तेज इतना दौड़ता है कि वो लोद्रवा पहुंच जाता है और वो मूमल से मिलके आते हैं। कई दिनों तक इस प्रकार जो है वो चलता रहता है। दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हैं, दोनों एक दूसरे के प्रेम में, दोनों एक दूसरे के जीवन में इस प्रकार रंगारंग जो है वो रंग जाते हैं कि दो शरीर जो है वो एक जान बन जाती है। और <clears throat> धीरे धीरे ये स्थिति होती है। अब महेंद्र सुबह जैसे ही आता तो दिन में कोई काम नहीं होता था, राजकुमार जो है केवल केवल मूमल के ख्यालों में डूबा हुआ रहता था। तो बाकी की रानियों ने सोचा कि ये क्या हो रहा है।
ये हमारे पास तो रुक ही नहीं रहा है, ये किन के ख्यालों में डूबा हुआ रहता है, ये रात को आता है, रात को जाता है और सुबह वापस आता है भोर होते हुए। कई दिनों तक ऐसा चला। तो बाकी की रानियों ने इन्वेस्टिगेशन की कि यार ये हो क्या रहा है, है ना। तो रानियां सब मिलकर के जो सबसे छोटी रानी थी उस पास में गई और कहा कि तेरे पास में रुकता है क्या? बोला नहीं, मेरे पास भी नहीं। तो सारी रानियों को संदेह हुआ कि ये कोई दूसरी राजकुमारी से मिलने के लिए जाता है। तो रानियां मिलकर के अपनी सास जो महेंद्र की माँ थी उनके पास आते हैं कि महेंद्र जो है वो पूरी रात राजमहल से बाहर रहता है और सुबह वापस आता है। तो उनकी माँ को भी बड़ा संकोच हुआ, संदेह हुआ कि वो जब वापस आता है तो वो कहाँ जा करके आता है। तो उन्होंने <clears throat> उनकी सास ने ये कहा कि आज जैसे ही वो आए ना तो उसकी स्थिति देखना आप, वो कैसी स्थिति में रहता है। तो छोटी रानी कहते हैं कि वो सुबह जब वो आता है, सोता है, तो उसके केश जो वो भीगे हुए रहते हैं, काक नदी के जल से भीगे हुए रहते हैं। तो वो सास जो है वो कहती है कि जैसे ही आज आए ना तो उसके केशों के जल को आप एकत्रित कर लेना नीचे किसी कटोरी में रख करके। तो जैसे ही महेंद्र आता है सुबह तो छोटी रानी उसके केशों के नीचे एक कटोरी रख देती है। उस कटोरी में उनके केशों का जो जल था वो रिस करके नीचे गिर जाता है, कटोरी में इकट्ठा हो जाता है। और फिर उस कटोरी में जल जो था वो अपनी सास को ला करके दिखाती है। तो सास कहती है कि ये तो काक नदी का जल है, ठीक है, और काक नदी का जल है इसका मतलब वो लोद्रवा की राजकुमारी जो अप्रतिम सुंदरी है मूमल, उनसे मिलने के लिए महेंद्र जाता है। लेकिन ये जाता कैसे है? तो रानियों ने पता लगाया कि जो सबसे तेज दौड़ने वाला ऊंट है उसको लेकर के जाते हैं। तो रानियां, क्योंकि सौत का डर होता है, सौतन का डर होता है, तो रानियां गुस्से में आकर के उस ऊंट का एक पैर कटवा देती है और उस रायके को भी बंधवा करके उसकी पिटाई करवा देते हैं कि तूने ये ऊंट क्यों दिया महेंद्र को। शाम होती है तो शाम होते ही जैसे ही महेंद्र मूमल के पास में जाने की सोचता है तो वो रायका के पास में जाता है कि आज मैं तेरा ऊंट दे। तो वो रायका कह देता है कि आज रानियों को पता चल गया है, उन्होंने ऊंट की एक टांग जो है वो कटवा दी और वो मेरे को भी पीट करके गए। तो महेंद्र को बड़ा दुख हुआ कि मैं अगर नहीं पहुंच पाया तो मूमल मर जाएगी और वो भी मूमल के बिना रह नहीं सकता था। तो उसने कहा कि कोई दूसरा ऊंट है क्या? तो उस रायका ने कहा कि ऊंट तो नहीं है, एक ऊंटनी है, सांडनी है, लेकिन ये ऊंटनी जो है, सांड जो है, इसकी एक सबसे बड़ी समस्या ये है, ये तब तक तेज दौड़ती रहेगी जब तक इस पर आप मार नहीं करोगे, ठीक है। महेंद्र ने कहा ठीक है, मैं इस पर मार नहीं करूंगा। उस रायके ने कहा कि अगर आपने इस पर मार कर दी तो ये फिर बेकाबू हो जाएगी। अब महेंद्र ऊंटनी पर सवार होकर के मूमल से मिलने के लिए निकल जाता है। बीच रास्ते उसको लगा कि ये ऊंटनी धीरे चल रही है, तो उसने अपनी बेंत से उस ऊंट पर वार कर दिया। अब जैसे ही उस पर वार किया तो वो ऊंटनी जो है वो बेकाबू हो जाती है और वो रास्ता भटक करके कई दूर चली जाती है, जंगलों में चली जाती है। ऐसे करते करते वो सुबह तक लोद्रवा पहुंचता है, भोर तक, सुबह चार पांच बजे तक लोद्रवा पहुंचता है। मूमल कई देर तक तो इंतजार करती है महेंद्र का, जब नहीं आती है तो इसकी एक बहन थी सुमल, ये इसके साथ सो जाती है, ठीक है। इस सूमल ने पुरुष के कपड़े पहन रखे थे, पुरुष और मूमल जो थी वो महिलाओं के कपड़े पहन रखे थे। ये दोनों इस प्रकार खेल खेल रही थी, पुरुष और महिला के कपड़े पहन करके। तो जैसे ये सूमल के साथ में सोती है, इसको नींद आ जाती है। महेंद्र आता है और आकर के देखता है कि उसकी जो प्रेमिका है मूमल, ये तो किसी पुरुष के साथ में सो रही है। तो उसको बड़ा दुख हुआ कि मैं इस मूमल के लिए इतनी कठिनाइयां झेल करके यहाँ तक आता था, वो किसी गैर मर्द के साथ में भी प्रेम करती है। तो वो गुस्से में आकर के वहां से चला जाता है। लेकिन वो अपने ऊंट की जो बेंत थी, जो लकड़ी थी जिसे ऊंट को हाँका जाता है, चलाया जाता है, बेंत कहते हैं उसको, उस बेंत को उस मूमल की मेड़ी के पास में रख जाता है और वहां से लौट जाता है। सुबह उठती है मूमल और करके जैसे ही देखती है कि महेंद्र आज नहीं आया, तो उसने पता लगाया कि क्या कारण हुआ कि वो नहीं पहुंचा। तो फिर वो जैसे ही महल के बाहर जाती है तो उसको वो बेंत दिखाई देती है। तो मूमल को लगा कि महेंद्र आया तो जरूर था, लेकिन उसको संदेह हुआ है, और संदेह इसी बात का हुआ है कि मैं अपनी बहन सुमल जो थी, जिसने पुरुषों के कपड़े पहन रखे थे, उसके साथ में सो रही थी, तो उससे वो नाराज होकर के चला गया। इस प्रकार दोनों वो बिछड़ जाते हैं। मूमल कई दिनों तक उसको खत लिखती है, रानियां जो है वो मूमल के खतों को जला देती है। कई दिनों तक जो है वो एक दूसरे की विरह में ये व्यतीत करते हैं जीवन, और इस प्रकार विरह में जीवन व्यतीत करते करते दोनों एक दूसरे की जान देते हैं। दोनों जो है प्रेम कथा के रूप में अपने राजस्थान में अमर हो जाते हैं। अपने राजस्थान, पश्चिमी राजस्थान में एक गीत प्रचलित है, मूमल गीत। राजस्थान के लोक गीतों में आप लोगों को ये ध्यान रखना है, मूमल जो लोकगीत है एक श्रृंगार का गीत है, जिसमें नायिका अपने पूरे श्रृंगार के बारे में गीत गाती हुई बखान करती है। तो मूमल गीत पश्चिमी राजस्थान में एक श्रृंगारिक गीत प्रचलित है, जिसमें नायिका एडी से लेकर के सिर तक के जितने भी आभूषण श्रृंगार होते हैं उन श्रृंगारों का बखान करती है। तो मूल नाम की जो प्रसिद्ध कहानी है ये <clears throat> कवयित्री लक्ष्मी कुमारी चुंडावत जो रानी जी है इन्होंने लिखी। इसके अलावा एक इनकी रचना है गजबण, गजबण पानी न डाली, ये नहीं है। गजबण लक्ष्मी कुमारी चुंडावत ने एक कहानियों का संग्रह किया है, और ये कहानियों का संग्रह है रूसी कहानियों का संग्रह। रूस की जो कहानियां हैं, रूसी कहानियों का संग्रह लक्ष्मी कुमारी चुंडावत ने गजबण के नाम से प्रकाशित किया। तो ये रानी जी या लक्ष्मी कुमारी चुंडावत है जिन्होंने राजस्थानी साहित्य में ये प्रमुख रचनाएं लिखी। इनके बाद में अगले जो साहित्यकार हैं यह है दुरसा आढ़ा। दुरसा आढ़ा बहुत प्रसिद्ध विद्वान है राजस्थानी साहित्य के, डिंगल के प्रसिद्ध साहित्यकार हुए ये, डिंगल शैली के, डिंगल शैली के प्रसिद्ध साहित्यकार।
जो वीर रस की प्रसिद्ध शैली रही अपने राजस्थानी भाषा की, राजस्थानी साहित्य की, उसी वीर रस की शैली के ये प्रसिद्ध साहित्यकार है दुरसा आढ़ा। ये <clears throat> सिरोही के थे। सिरोही में इनकी कांस्य की प्रतिमा बनी हुई है जो अकबर के द्वारा बनाई गई थी। और राजस्थान के इकलौते इस प्रकार के साहित्यकार है ये जिनकी मुगल भाषा द्वारा कांस्य की प्रतिमा बनाई गई। इतने महान और प्रभावशाली साहित्यकार थे दुरसा आढ़ा। ठीक है, इनके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। दुरसा आढ़ा जो है वो किन के दरबारी साहित्यकार थे? तो दुरसा आढ़ा अकबर के दरबारी साहित्यकार थे। ये अकबर के दरबारी साहित्यकार थे। सिरोही में इनका जन्म हुआ। डिंगल शैली के प्रसिद्ध साहित्यकार हुए और किनके दरबारी साहित्यकार थे? तो अकबर के दरबारी साहित्यकार थे। इससे पहले हमने एक साहित्यकार पढ़ा पृथ्वीराज राठौर, जिनको rajasthani sahitya में पीथल कहा जाता है, जो बीकानेर के थे। बीकानेर के राजा कल्याणमल के पुत्र हुए, जिन्होंने नागौर दरबार में अकबर से मुलाकात की। उस पृथ्वीराज राठौड़ को भी अकबर ने एक उचित सम्मान दिया था, साहित्यिक सम्मान दिया था और नवरत्नों के सम्मान उसको माना गया था, गागरोन की जागीर दी थी। वैसे ही दूसरे जो प्रसिद्ध साहित्यकार जो अकबर के दरबार थे वो थे दुरसा आढ़ा। ये भी अकबर के दरबारी साहित्यकार थे और सम्मानित साहित्यकारों में, अकबर के दरबारी सम्मानित साहित्यकारों में से ये एक हुआ करते थे। ठीक है, इनकी जो प्रसिद्ध रचना है, दोनों ही रचनाएं आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम में दोनों पुस्तकें पूछी हुई है। दुरसा आढ़ा की जो सबसे प्रसिद्ध रचना है वो है किरतार बावनी। किरतार बावनी ये लगभग हर एग्जाम में पूछा जाता है कि किरतार बावनी जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखी गई थी, तो किरतार बावनी रचयिता है दुरसा आढ़ा। इनकी दूसरी जो प्रसिद्ध रचना है ये वीर रस की है, यह है विरुद्ध छिहत्तरी। विरुद्ध छिहत्तरी, ये दोनों नाम तो आपको याद रखने ही है, ये दोनों नाम तो हर बार पूछे जाते हैं। किरतार बावनी और विरुद्ध छिहत्तरी के लेखक कौन है, तो किरतार बावनी और विरुद्ध छिहत्तरी दुरसा आढ़ा की प्रमुख रचनाएं हैं। इसके अलावा इनकी एक रचना है कुमार अज्जाजीनी भूचर मोरीनी गजगत। कुमार अज्जाजी नी भूचर मोरिनी गजगत। ये भी डिंगल का एक ग्रंथ है जो दुरसा आढ़ा की तीसरी महत्वपूर्ण रचना है। ये हम बहुत कम पूछा जाता है, फिर भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तीन महत्वपूर्ण ग्रंथ दुरसा आढ़ा के हैं, किरतार बावनी और विरुद्ध क्षेत्री तो वेरी मोस्ट है, ये तो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। किरतार बावनी और विरुद्ध क्षेत्री के लेखक कौन है, तो दुरसा आढ़ा के द्वारा लिखे गए। तीसरी जो महत्वपूर्ण रचना है वो भी आप लोग याद रख लेना, कुमार अज्जाजीनी भूचर, मोरिनी गजगत, ये तीन महत्वपूर्ण ग्रंथ जो है वो दुरसा आढ़ा के द्वारा लिखे गए। अकबर के दरबारी साहित्यकार सिरोही में इनकी कांस्य की प्रतिमा बनी हुई है, इतने महान साहित्यकार हुए थे। इनके जीवन की जो सबसे प्रसिद्ध घटना है वो आपको ध्यान रखनी है। इनके जीवन की सबसे प्रसिद्ध घटना है <clears throat> दुरसा आढ़ा जो थे अकबर के दरबार में रहते थे। मैंने आपको बताया भी था पहले भी, महाराणा प्रताप के विरुद्ध अकबर जो है पंद्रह सौ पिचासी तक अलग अलग अभियान चलाता है और जब उनको अकबर को लग जाता है कि महाराणा प्रताप विवश नहीं होंगे, महाराणा प्रताप अधीनता स्वीकार नहीं करेंगे, तो उसके बाद में जगन्नाथ कछावा जो अंतिम अभियान के रूप में महाराणा प्रताप के विरुद्ध भेजा जाता है। जगन्नाथ कछावा के बाद में कोई भी अभियान अकबर महाराणा के विरुद्ध नहीं भेजते हैं। और पंद्रह सौ पिचासी में अकबर जो है वो अपनी राजधानी लाहौर स्थानांतरित कर देते हैं, लाहौर को अपनी राजधानी बनाते हैं और वहीं रहते हैं और वहीं जीवन पर्यंत रहे थे, मृत्यु तक वहीं रहे थे। तो लाहौर में ही ये दुरसा आढ़ा अकबर के दरबार में रहते थे। पंद्रह सौ सत्तानवे में रब राणा प्रताप की मृत्यु हुई, तो राणा प्रताप की मृत्यु का संदेश लाहौर में, लाहौर के किले में एक सैनिक लेकर के आता है। राजी होकर के अकबर को कहता है कि बादशाह हुकुम, बादशाह हुजूर, आज आपका सबसे बड़ा शत्रु जो है वो खत्म हो गया। तो महाराणा की मृत्यु का संदेश सुनकर के अकबर की आंखों से आंसू आने लग जाते हैं और उस दृश्य को दुरसा आढ़ा ने ये देखा था। जब अकबर की आंखों से आंसू आते हैं तो दुरसा आढ़ा एक दोहा लिखते हैं जो कई बार पूछ लिया जाता है। जैसे सेकंड ग्रेड में ये प्रश्न आया था कि राणा प्रताप की मृत्यु के संबंध में, राणा प्रताप की मृत्यु पर अकबर के रोने पर यह प्रसिद्ध दोहा किस साहित्यकार के द्वारा कहा गया। तो ये दोहा है, गहलोत राणा जीत गयो, गहलोत राणा जीत गयो, दसन मूंद रसना डसी, दसन मूंद रसना डसी, निशाक मूक भरिया नयन, निशाक मूक भरिया नयन, तो मृत शाह प्रताप सी, तो मृत शाह प्रताप सी।
इसका तात्पर्य क्या है? <clears throat> गहलोत मेवाड़ के राजघराने को कहा जाता है। गुहिल जो शासक हुए उनको गहलोत भी कहते हैं। जैसे ही अकबर के पास में ये संदेश मिलता है कि राणा की मृत्यु हो गई, तब अकबर के विचार दुरसा आढ़ा ने अपने दोहे के माध्यम से कहे कि अकबर ने उस समय क्या सोचा होगा। उसने सोचा कि गहलोत राणा जीत गया, आज वास्तव में गुहिल वंश का राणा जीत गया हमेशा के लिए। दसन मूंद रसना डसी, रसना जीभ को कहा जाता है। अकबर के मुख से अनायास ये बात निकल गई, निशाक मूक भरिया नयन, और स्तब्ध हो जाता है नयन, यानी उस आंखों से आंखें वो भर जाती हैं। कब? जब वो सुनता है कि मृत शाह प्रताप सी, आज जो है वो महाराणा प्रताप जो है वो मृत हो गया, मृत्यु हो गई उनकी। तो ये बात दुरसा आढ़ा ने कब लिखी थी, कब कही थी? महाराणा प्रताप की मृत्यु पर। महाराणा प्रताप की मृत्यु पर दुरसा आढ़ा ने ऐसा कहा, और कहां कहा तो आप लोगों को ध्यान रखना है, ये कहा था लाहौर में अकबर के दरबार में। ठीक है, सुन लेना, किनके दरबारी कवि थे? ये अकबर के दरबारी कवि थे। डिंगल शैली के प्रसिद्ध साहित्यकार हुए थे। सिरोही में इनका जन्म हुआ था और सिरोही में इनकी कांस्य की प्रतिमा जो है वो आज भी बनी हुई है। प्रसिद्ध रचनाओं की अगर हम बात करें तो दुरसा आढ़ा की प्रसिद्ध रचनाएं हैं किरतार बावनी और विरुद्ध क्षेत्र, ये दोनों नाम तो आप लोगों ने बार बार एग्जाम में देखे होंगे। तीसरी रचना है कि कुमार अज्जाजीनी भूचर मोरिनी गजगत, ये डिंगल शैली में लिखी हुई है, डिंगल शैली में। और एक इनके जीवन का ये प्रसंग आप लोगों को ध्यान रखना है। राणा प्रताप की मृत्यु पर जब अकबर रोने लग जाता है तब इन्होंने ये दोहा कहा था। ठीक है, दुरसा आढ़ा के बाद में अगले।